दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले जो हमारे देश के वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण ने स्टेटमेंट दिया था कि देश में महंगाई नहीं बढ़ी है, लोगों की इनकम कम हो गई है। आप सभी के सामने एक ऐसा आर्टिकल है जो इस देश की जो है गवर्नमेंट की क्या मानसिकता है ये उजागर करेगा। जी हाँ, इंडिया टीवी का एक आर्टिकल है, इसमें बताया गया है बच्चों को डॉक्टर बनाने के लिए बेचना पड़ेगा घर, जानिए कितनी महंगी हुई MBBS की फ़ीस या मेडिकल की फ़ीस आप कह सकते हैं। यहाँ पर अलग-अलग जो है देशों के बारे में बताया गया है, साथ ही साथ भारत की भी बात की गई है कि यहाँ पर किस रफ्तार से जो है, किस स्पीड से मेडिकल की पढ़ाई महंगी होती जा रही है कि अब अगर आप भारत में MBBS करें तो आपको आपका घर भी बेचना पड़ सकता है। देखिए, मैं आपको डरा नहीं रहा हूँ, मैं बस ये दिखा रहा हूँ कि जो सरकार बड़ी-बड़ी बातें करती हैं वो कैसे जो है बच्चों को विवश करती हैं कि वो अब्रॉड जाके MBBS करें। देखिए, अभी भी गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस जो है, बहुत से स्टेट हैं जिनकी फ़ीस 2 लाख या उससे बहुत, कहीं 3 लाख, कहीं 4 लाख, कहीं 5 लाख है। और आप बता दें कि इंडिया की 60% पॉपुलेशन ऐसी है जिनकी जो एनुअल इनकम है वो 1 लाख से ज़्यादा, मतलब 1,20,000, 1,30,000 ही है, या यूँ कहें कि अप्रॉक्सीमेट 1 लाख ही है। ठीक है, अब यहाँ पर आप देख रहे हैं पिछले 10 सालों की अगर आप बात करें तो इंडिया में दोगुनी हो चुकी है जो है मेडिकल की पढ़ाई। 10 साल पहले जो फीस 1.5 लाख थी, 2 लाख थी, वो अब 4 लाख हो चुकी है। और इन सब का जिम्मेदार कहीं ना कहीं देश की गवर्नमेंट ही होती है, क्योंकि गवर्नमेंट ही डिसाइड करती है कि फ़ीस क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, और कोई भी कॉलेज गवर्नमेंट से बड़ा नहीं है। सरकार ने अंततोगत्वा एक फैसला लिया कि जो 50% सीट उनको फ़ीस कम की जाएगी, लेकिन उस फैसले पे भी वो अप्लाई नहीं कर पाए और यहाँ पर भी वो फेल हो गए। इस पूरे ही मैटर पे आपका क्या ओपिनियन है, आप अपने कमेंट्स में दे सकते हैं। साथ ही साथ क्या भारत में MBBS की जो पढ़ाई है, मेडिकल की पढ़ाई, वो कम होनी चाहिए, सस्ती होनी चाहिए, इस पे भी आप अपने ओपिनियन हमें दे सकते हैं। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद।